हेलो दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ बहुत टेस्टी, बहुत चटपटा नाश्ता। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। केवल आज गेहूँ के आटा और सब्जियों से नाश्ता बनाएँगे, जो बहुत टेस्टी है। बच्चे के स्कूल के लिए आज बना रही हूँ। ये नाश्ता बनाने के लिए अब हम लेंगे गेहूँ का आटा। जिस आटा से हम रोटी बनाते हैं उसी आटा से आज हम नाश्ता बनाएँगे। हमने दो कप आटा लिया है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डाल करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा गूंथ करके रख देंगे। जैसे हम रोटी के लिए आटा गूंथते हैं वैसा ही बिल्कुल हमें आटा गूंथना है। ज़्यादा टाइट आटा नहीं गूंथना है। आटा लगा करके रख देंगे हम दस मिनट के लिए, जिससे हमारा आटा अच्छे से फूल जाएगा। अब इसे एक साइड में रख देंगे। इसके बाद लेंगे हम सब्जियाँ। सब्जियों में लिया हमने चुकंदर, अदरक, प्याज, धनिया पत्ती, गाजर, आलू। आलू को उबाल करके रख लिया था पहले से। आलू हमारे अच्छे से ठंडे हो गए हैं, उन्हें छील लिया है। अब छीलने के बाद अच्छे से मैश कर लेंगे। ये नाश्ता बहुत टेस्टी बनता है और बहुत चटपटा, बहुत क्रिस्पी बनता है। आलू को अच्छे से मैश कर देंगे, आसानी से मैश हो जाते हैं आलू। या फिर आप ग्रेट भी कर लें आलू को। मैश करने के बाद इसमें डालेंगे कुछ मसाले और सब्जियाँ। पहले डालेंगे गाजर, चुकंदर, धनिया पत्ती, प्याज और अदरक डाल देंगे सभी को एक साथ। गाजर और चुकंदर को हमने ग्रेट कर लिया था। थोड़ा सा अदरक लिया है। हमने हरी मिर्ची नहीं डाली है क्योंकि हम बच्चे के लिए बना रहे हैं स्कूल के लिए, तो वो हरी मिर्ची डालने से वो नहीं खाता है। इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, सौंफ, कुटी हुई लाल मिर्च, धनिया पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हल्दी, एक छोटे चम्मच जीरा। इसे अच्छे से मिला देंगे स्टफिंग को। ये स्टफिंग बहुत टेस्टी बनती है और बहुत हेल्दी, बहुत चटपटी सी बनती है। अगर आप अपने के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप हरी मिर्ची भी डाल लें, अगर आपके बच्चे चटपटा खाना पसंद करते हैं। इसे भी एक साइड में रख देंगे। अब हम लेंगे आटा। आटा की लोइयाँ काट लेंगे। नाश्ता बनाना शुरू करेंगे।
सुबह सुबह उठकर बहुत जल्दी उठे थे क्योंकि ये नाश्ता बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए बच्चे के लिए बना रहे थे स्कूल के लिए, क्योंकि उसको ऐसा नाश्ता बहुत पसंद आता है। तो उसने बोला, मुझे यही नाश्ता आज ले जाना है स्कूल। अब इसकी हम बड़ी बड़ी रोटी जैसे बेल लेंगे, जैसे रोटी बनाते हैं। जो स्टफिंग बनाई थी आलू की, उसे अच्छे से फैला देंगे पूरी रोटी में। आप चाहें तो रोटी में सॉस या हरी चटनी भी लगा सकते हैं, अगर आपको जितना ज़्यादा तीखा या चटपटा खाना पसंद हो। इसे अच्छे से फैला देंगे। उसके बाद इसे हम टाइट अच्छे से रोल करेंगे। इसमें ना पानी लगाने की ज़रूरत है, कुछ अच्छे से चिपक जाता है। अब इसे अच्छे से हम पैक कर देंगे। अब ऐसे ही बना करके हम पूरे रख लेंगे जितना हमारा आटा होगा। चार बने हैं हमारे नाश्ता। दो बच्चों के लिए इतना नाश्ता बहुत है। अब एक प्लेट लेंगे, उसमें लगा लेंगे तेल या फिर आप बटर पेपर रख लें, क्योंकि हमें इस नाश्ता को स्टीम करना है दस मिनट के लिए, जिससे ये नाश्ता और भी क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर की सब्ज़ी भी अच्छे से पक जाएगी। एक कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में डाल देंगे दो गिलास पानी। इसमें रख देंगे प्लेट, ऊपर से हम ढक देंगे। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा उसके बाद इसमें वो प्लेट रख देंगे नाश्ता वाली और ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। इसे दस मिनट के लिए स्टीम करेंगे। जैसे ही दस मिनट हो जाएँगे उसके बाद नाश्ता को निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये नाश्ता बहुत क्रिस्पी बनता है ऐसा पकाने से। जब हमारा नाश्ता ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम तल लेंगे। आप चाहें तो इस नाश्ता को शाम के बना करके रख दें, सुबह उठते ही इसे तल लें। अब लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे आटा। हमने दो बड़े चम्मच आटा लिया है, इसमें डाल देंगे तिल, दो चम्मच हमने तिल ली है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा डालेंगे जीरा, इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक गाढ़ा सा हम घोल बना लेंगे।
थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और इसका घोल बनाते जाएँगे। जो हमने नाश्ता बनाया था, इसमें हम उसे अच्छे से कोट कर लेंगे। डुबा करके अच्छे से इसे तल देंगे। ऐसा करने से नाश्ता देखने में अच्छा लगता है। सभी को एक साथ हम अच्छे से इन्हें उसी बैटर में डुबा देंगे। उसके बाद एक पैन रखेंगे। पैन में हमने डाला है तेल। जैसे ही तेल गर्म होगा, उन्हें नाश्ता को फ्राई कर लेंगे। एक साथ चारों को रख दिया है हमने। इसे अच्छे से तल लेंगे गोल्डन होने तक, अच्छे से क्रिस्पी। गैस को थोड़ा सा मीडियम रखेंगे, जिससे हमारा नाश्ता जितना ज़्यादा धीरे धीरे तलेगा, उतना ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। अगर आप ऐसा नाश्ता बनाओगे तो आपके बच्चे यही नाश्ता बनाने की रोज़ फरमाइश करेंगे, क्योंकि ये नाश्ता बहुत क्रिस्पी, बहुत टेस्टी बनता है और बहुत चटपटा भी बनता है। अब देखो हमारा नाश्ता बन गया है। अब इसे आप कोई भी चटनी या सॉस के साथ परोसिए। इस नाश्ता को आप गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।